Hey guys welcome back to the channel. इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ आप अपने Contacts को कैसे बैकअप कर सकते हैं oneplus 6 में या फिर किसी भी अदर डिवाइस में। सो, सभी के लिए सेम स्टेप्स रहेगी, सेम प्रोसेस रहेगी। हाँ, अगर आपके पास oneplus का डिवाइस है तो same step by step follow कर सकते हो, अदर डिवाइस है तो कुछ अलग हो सकता है, बट प्रोसेस सेम ही रहेगी। सो, आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको Contacts एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है, because contact का लेना देना इसी एप्लीकेशन से रहता है। सो, अगर आपको ये एप्लीकेशन नहीं मिलती है तो आप सर्च बार में Contacts सर्च कर लीजिए, you will get this application. And साथ ही साथ आप इस चीज़ का ध्यान रखिए, अगर आप चाहते हैं कि आपके जो Contacts है वो आपके साथ लाइफ टाइम रहे, तो आप ट्राई कीजिए कि आप जो नंबर सेव करते हैं वो Phone में प्लस सिम में ना सेव करते हुए अपने जीमेल आईडी पर सेव करें, जिससे कि क्या होगा, आपके जो नंबर है वो आपके जीमेल आईडी पर सेव होंगे, जिससे कि आपकी जी ऑनलाइन आपके नंबर रहेंगे Google अकाउंट पे, राइट। सो इस चीज़ का ध्यान रखिए कि आप जीमेल आईडी पर अपना contact नंबर सेव करें। अगर आप चाहते हैं कि जीमेल पर कैसे नंबर सेव करें ये जानना, तो इसके लिए भी मैं एक वीडियो बना दूंगा, आप कमेंट में बता दीजिए। तो फर्स्ट ऑफ ऑल अभी हम देखते हैं कि आप contact बैकअप कैसे कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको Settings में जाना है, देन आपको हर डिवाइस में ऑप्शन मिल जाएगा Import एंड EXPORT का, आपको इस पर क्लिक कर देना है। सिंपली आपको EXPORT कर देना कर देना है, EXPORT पर क्लिक। एंड इसके बाद ये Contacts है, इसको आप अपने अकॉर्डिंग कुछ भी नाम दे सकते हैं, जैसे मैंने मोहित वन टू थ्री फोर नाम दे दिया एंड ओके कर देना है। देन यहाँ पर देखिए contacts will be exported shortly, and यहाँ पे जो Contacts है वो EXPORT हो रहे हैं। अब यहाँ पर जो आपके Contacts हैं उनका एक बैकअप CREATE हो चुका है। आपको यहाँ पर फाइल्स एप्लीकेशन में जाना है एंड इसके बाद आपको स्टोरेज में आपकी जो फाइल है जो EXPORT हुई थी वो यहाँ पर दिख जाएगी। सो, यहाँ पर हम देख लेते हैं, सर्च कर लेते हैं मोहित वन टू थ्री। ये देखिए ये अभी CREATE हुई है ये वाली फ़ाइल। इसको आप क्लिक करेंगे, इसको आप ओपन कर सकते हैं Contacts में। जैसे ही आप ओपन करेंगे तो ये सारे Contacts आपके डिवाइस में फिर से सेव हो जाएंगे। तो आप ये जो छोटी सी फाइल है इसको आप सेव करके रखिए। ये देखिए इसकी साइज़ है सात एम बी की। आप इसको कहीं पर बैकअप कर सकते हैं, ड्राइव पर सेव कर सकते हैं, या फिर आप अपने कंप्यूटर में इसको रख सकते हैं, या फिर किसी अदर डिवाइस में आप इसको रख सकते हैं। इस फाइल को आप कहीं पर भी ऑनलाइन अपडेट कर सकते हैं, अपलोड कर सकते हैं, जिससे कि आपके जितने भी Contacts हैं वो आप किसी भी डिवाइस में अगर इसको ओपन करते हैं तो सब सेव हो जाएंगे।
ठीक है, तो एक बार हम करके देखते हैं। इसको मैंने Contacts पर क्लिक करा, जस्ट वंस पे क्लिक करा। अब उसके बाद ये शो कर रहा है कि आप कहाँ पर EXPORT IMPORT करना चाहते हैं इसको, तो मैं Phone पर क्लिक कर देता हूँ। अब देखिए ये सारे Contacts जो है वो IMPORT हो रहे हैं और automatically सेव हो जाएंगे इस डिवाइस में फिर से। ओके, सो ये this was the simple process. But अगर आप लाइफ टाइम चाहते हैं तो आप जीमेल आईडी पर नंबर सेव कीजिए, जैसे कि मैं करता हूँ। I hope ये वीडियो ने आपकी हेल्प की होगी, हेल्पफुल रही होगी आपके लिए वीडियो। इस वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, जिससे कि आपको टैक्स से रिलेटेड ज्ञान मिलता रहे। Thank you.